अब है chemical properties of heavy water. Chemical properties है इसमें, तो जो भी केमिकल प्रॉपर्टीज वाटर की है वही हैवी वाटर की है। बस फर्क क्या है कि एक में स्पीड ज़्यादा होगी और उसमें स्पीड कम होती है, रिएक्शन सेम होता है, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टीज जो HYDROGEN की केमिकल, सॉरी वाटर की केमिकल प्रॉपर्टीज है वही हैवी वाटर की है। डिफरेंस क्या है इसमें? डिफरेंस ये है कि जो रेट है, rate of chemical reaction of H two O वो ज़्यादा होता है रेट ऑफ हैवी वाटर के। रीज़न क्या है, ये हैवी है तो हैवी की स्पीड क्या होगी, स्लो हो जाएगी। जो हैवी होता है उसकी स्पीड क्या होगी, स्लो हो जाती है। तो इसीलिए रेट में डिफरेंस है, रिएक्शन में कोई डिफरेंस नहीं है। तो मैं आपको वन बाय वन सारी रिएक्शन वाटर की बता देता हूँ और डी टू ओ के भी साथ साथ आ जाएगी। पहला इसमें आता है इलेक्ट्रोलाइसिस। इलेक्ट्रोलाइसिस का मतलब जैसे हम इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे तो क्या होगा, जैसे एच टू ओ है, अगर हम इसमें इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं तो हमें पता है कि इसमें क्या होता है, एच टू बनता है और ओ टू बन जाता है। ऐसे ही क्या होगा, डी टू ओ भी क्या होगा, टूटेगा, किसमें, डी टू में और ओ टू में, ठीक है। तो डी टू ओ का इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे तो ये होगा D two plus O two. अब डी में प्लस चार्ज है तो माइनस की तरफ जाएगा यानी कैथोड में, ओ में माइनस है तो प्लस की तरफ जाएगा यानी एनोड में, ठीक है। तो एनोड और कैथोड में मिलेगा, तो इसे कहते हैं ड्यूटेरियम, अ, या हैवी HYDROGEN। ये भी हैवी HYDROGEN होता है, हैवी HYDROGEN। तो पहले प्रोसेस हो गई इलेक्ट्रोलाइसिस की। सेकेंड प्रोसेस है, अ, रिएक्शन विद, सेकेंड है रिएक्शन विद एल्कली और एल्कलाइन मैटर, एल्कली और एल्कलाइन, एल्कलाइन अर्थ मेटल, ठीक है। तो जैसे एल्कली मेटल में सोडियम है तो sodium plus H two O, तो मैंने आपको बताया था ये दो चीज़ों में टूटता है, H plus O H minus में, तो ये इसके साथ कंबाइंड होकर बना देता है N A O H plus H two, ये HYDROGEN गैस निकल जाती है। ऐसी सेम रिएक्शन है डी टू ओ के साथ, क्या होगा, एन ए ओ डी बनेगा और डी टू बाहर हो जाएगा, ठीक है। तो रिएक्शन दोनों की सेम होती है, जैसे वाटर की रिएक्शन होगी वैसे ही इसकी रिएक्शन है। जैसे सेकेंड ग्रुप का लेते हैं C A plus H two O, तो सी ए की वैलेंसी प्लस टू होती है तो ये बना देता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस प्लस HYDROGEN। ऐसी अगर इसमें डी टू ओ ले लिया तो क्या बन जाएगा, सी ए ओ डी का whole twice plus D two, यानी एच की जगह पे डी आ जाएगा बस।
इसके बाद नेक्स्ट आता है इसमें थर्ड वन, थर्ड रिएक्शन है इसमें reaction with metallic oxide. Reaction with metallic oxide. Metallic oxide होगा तो उसके साथ क्या रिएक्शन होगी, जैसे ऑक्साइड है NaO plus H2O, तो इसमें भी यही होगा H plus O H minus. अब देखो ओ एच माइनस और ये H और ओ एच मिलके ओ एच माइनस बना देते हैं, यानी दो ओ एच माइनस हो गए, तो ओवरऑल क्या होता है एन ए ओ एच हो जाता है। ऐसे ही अगर हम इसमें क्या करेंगे डी टू ओ कर देते हैं तो इसके साथ भी यही होगा, ठीक है, इसके साथ भी यही होगा, तो हो जाएगा two N A O D, ठीक। तो ये हो गया आपके पास मेटेलिक ऑक्साइड की रिएक्शन। दूसरी एक और ऑक्साइड देख लेते हैं, C A O plus H two O, तो इसका दोनों मिलके क्या बना देगा, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। ऐसी हैवी वाटर भी करता है, ओ डी करेगा तो हो जाएगा सी ए ओ डी का होल ट्वाइस। तो जैसे वाटर रिएक्शन करता है वैसे ये भी रिएक्शन करता है, ठीक है, इसमें कोई भी अलग नहीं है। थर्ड इसमें फोर्थ वन आता है इसमें, fourth one is reaction with non metal oxide. Reaction with non metal, non metal oxide. Non metal का मतलब जैसे पी टू ओ फाइव है प्लस एच टू ओ, तो ये दोनों मिलके बना देते हैं H three P O four phosphoric acid. तो अगर यहाँ पे हैवी वाटर आ गया तो प्लस डी टू ओ गिव्स ये बन जाएगा एच थ्री और, अ, सॉरी एच की जगह पे डी आ जाता है, D three P O four, ठीक है। एक और ले लेते हैं S O three plus H two O, तो ये दोनों मिलके बना देते हैं S two S O four. ऐसी अगर यहाँ पे हैवी वाटर आ गया D two O plus, uh, S O three plus D two O gives, तो एच की जगह पे हाँ D two S O four आ जाएगा, ठीक है, तो एच की जगह पे डी आ जाएगा।
D two S O four.
तो जितनी भी रिएक्शन है जिसमें आपने वाटर यूज किया है वहाँ पे डी यूज कर लेना बस, ठीक है। नेक्स्ट इसमें आता है action with metallic carbides. Action with metallic carbide. Carbide का मतलब होता है कार्बन, जब पीछे लिखा होता है तो उसे कहते हैं कार्बाइड्स।
जैसे मैंने कहा aluminium carbide plus H two O, तो ये किसमें टूटेगा? देखो कार्बाइड है सी, तो एच टू किसमें टूटता था? एच प्लस में, ओ एच माइनस में। ए एल के पास कौन सा चार्ज होता है? प्लस का, और सी के पास माइनस का, ठीक है। तो ये दोनों आपस में कंबाइंड हो जाएँगे। तो अब देखो प्लस वाला माइनस के पास, ये प्लस वाला माइनस के पास, तो ये बन जाता था सी एच फोर, क्योंकि कार्बन की वैलेंसी फोर है, HYDROGEN की वन है, और दूसरा ए एल ओ एच का होल थ्राइस, ठीक है। अब ऐसी रिएक्शन करेगा डी टू के साथ भी, तो डी टू ओ में क्या हो जाएगा? सेम ऐसी होगा, ये हो जाएगा डी प्लस और ओ डी माइनस, तो हो जाएगा सी डी फोर और दूसरा ए एल ओ डी का होल थ्राइस। आया समझ में?
Yes sir.
Next इसमें आता है C A C two plus D two O, इस पे भी यही होगा, डी में टूटेगा और ओ डी में टूटेगा, तो ओ डी और सी ए मिलके क्या बना देंगे? सी और ओ डी मिलके सी ए ओ डी का होल ट्वाइस, ठीक है। और ये दो डी इसमें कंबाइंड हो जाएगा तो हो जाएगा सी डी और C two D two, C two D two. तो इसका मतलब हुआ इसमें ट्रिपल बॉन्ड होता है, डी यहाँ डी यहाँ, तो ये हो गया आपका किसके साथ? मेटलिक कार्बाइड। सी अगर लास्ट में होता है तो कार्बाइड, जैसे कैल्शियम कार्बाइड, इसे कहेंगे एल्युमिनियम कार्बाइड। कंपाउंड कैसे बना? वैलेंसी के बेस पे, ए एल की वैलेंसी थ्री, कार्बन की फोर, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो बन जाएगा A L four C three, ठीक है। अब नेक्स्ट इसमें आता है metallic nitride, nitride, metallic nitride. इसमें क्या होगा देखो, M G three N two plus D two. अब पहले एच टू ओ से करते देखो, एच टू ओ किसमें टूटेगा? एच प्लस में, ओ एच माइनस में, ठीक है। इसमें एम जी प्लस का होता है और ये नाइट्रोजन किसका होता है? माइनस का। तो आपको पता है प्लस वाला माइनस के पास, प्लस वाला माइनस के पास, तो एन और एच मिलके क्या बना देंगे? एन एच थ्री। और एम जी ओ एच के साथ मिलके क्या बना देगा? एम जी ओ एच का होल थ्राइस। ऐसी सेम रिएक्शन करनी है किसके साथ? डी टू ओ के साथ। तो डी टू ओ में क्या होगा? ये भी टूटेगा ऐसे, तो बन जाएगा N D three plus M G O D का होल ट्वाइस। ट्वाइस होगा क्योंकि एम जी की वैलेंसी टू होती है, तो यहाँ पे ट्वाइस हो जाएगा।
आया समझ में कि नहीं आया?
Yes sir. But sir D two O D और ओ में टूटते हैं।
हाँ, डी और ओ डी,
डी और ओ डी ओके।
जैसे डी टू ओ है तो किसमें टूटेगा? डी प्लस,
एक डी प्लस में और ओ डी माइनस में। ओके सर।
हाँ, जैसे एच टू टूटता है तो ये एच और O H.
एच प्लस और ओ H minus.
हाँ, तो जहाँ पे एच है वहाँ पे डी लिख देना बस, और कोई चेंज नहीं है।
ओके सर। सर इसके बेस पे क्वेश्चन कैसे आते हैं?
इसमें आपके पास एनसी पार्टी में इतना डीप में नहीं लिखा है, उसमें केवल चार हेडिंग लिखी हुई है कि इसके रिएक्शन ये हैं और इसकी प्रॉपर्टी कार्बन के साथ है। ये मैंने आपको अभी हम इसके क्वेश्चन आंसर भी करते हैं एनसीईआरटी में, तो एनसीईआरटी में देख लेते हैं इसके कौन से क्वेश्चन पूछे हुए हैं।
ओके सर।
इसमें ज़्यादा नहीं होता, बस रिएक्शन ही पूछ रहे होते हैं कि इसको रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेगा।
सर चैप्टर वन में से बहुत ज्यादा कट गया ना?
हाँ, कट तो सब में गया है, मैंने आपको ज़्यादा इसलिए बताया कि आपने कहा था ना कि इसको पूरा बता दो, नहीं तो हाँ चैप्टर वन टू थ्री से बहुत कैंसिल है।
नहीं नहीं यस सर। आज जब स्कूल में पढ़ाया था तो कुछ नहीं पढ़ाया ना उसमें।
हाँ हाँ हाँ, वो हटा दिया है।
मेनली मोल कॉन्सेप्ट और मोल मास पढ़ाया, एटॉमिक मास।
हाँ हाँ हाँ, वो सब हटा दिया, मैंने आपको भेजा था ना वो।
यस सर, देख लिया था।
हाँ, तो उसी उसी के जो टॉपिक है हम बस वही टॉपिक को यूज करेंगे बस, बाकी स्कूल में आपको एक्स्ट्रा नहीं बताएँगे वो।
Okay.
तो आपने कहा था कि जो पहले के सारे टॉपिक है वो करवा दो, इसलिए मैंने आपको सारे टॉपिक करवा दिए।
Yes sir.
ठीक, इसमें भी इतना कुछ नहीं है एनसीईआरटी में, लेकिन मैंने आपको ही करवा दिया कि आपके नॉलेज में रहेगा।
Yes sir. Okay sir.
हाँ, एक है लास्ट इसमें एक्सचेंज रिएक्शन, बस इसके बाद ये चैप्टर फिनिश है। अ, इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं खास, यूजेस हैं बस। और इसका मेन टॉपिक इन्होंने HYDROGEN पेरोक्साइड है वो इन्होंने कटवा दिया, इसमें सारे मेन टॉपिक इसने हटा दिया। ठीक है, तो इसमें आते हैं हम एक्सचेंज रिएक्शन पे। बस एक्सचेंज रिएक्शन, एक्सचेंज का मतलब होता है अदला बदली करना। एक्सचेंज रिएक्शन, तो एक्सचेंज रिएक्शन में क्या होगा, जैसे मैंने कहा एच सी एल और डी टू ओ, तो ये भी क्या होगा, डी प्लस में ओ डी माइनस में, ये किसमें टूटेगा, एच प्लस में सी एल माइनस में, तो एक्सचेंज कर देंगे। वैसे अभी भी एक्सचेंज ही चल रहा था। ठीक है, तो क्या बनेगा, प्लस वाला माइनस के साथ, प्लस वाला माइनस के साथ, डी सी एल और एच ओ डी। ठीक है,
Yes sir.
ऐसी नेक्स्ट वन आता है इसमें N A O H plus D two N A O H plus D two O. तो क्या होगा, ये किसमें टूटेगा, एन ए प्लस में और ओ एच माइनस में। ये किसमें टूटेगा, डी प्लस में ओ डी माइनस में। इसका प्लस इस माइनस के साथ, इसका प्लस इस माइनस के पास, तो हो जाएगा N A O D plus D O H. ठीक,
Yes sir.
ऐसी है N H four C L plus D two O, ये किसमें टूटेगा, एन एच फोर प्लस में सी एल माइनस में। ये किसमें टूटेगा, डी प्लस में ओ डी माइनस में। तो फिर ये प्लस वाला माइनस के साथ, ये प्लस वाला माइनस के साथ, तो क्या हो जाएगा डी सी एल और N H four O D. ठीक है, तो ये है Exchange reaction, बहुत सारे कंपाउंड के साथ ये एक्सचेंज रिएक्शन देता है।
Yes.
और इसमें है, जैसे उसमें हाइड्रेट्स होता है, इसमें होता है ड्यूटेरेट्स, फॉर्मेशन ऑफ ड्यूटेरेट्स। जैसे वाटर मॉलिक्यूल का आपने देखा होगा कि C U S O four dot five S two, ठीक है, इसका कलर होता है ब्लू। तो ऐसे यहाँ पे C U S O four dot five D two O भी होता है हैवी वाटर के साथ। तो जहाँ पे भी वाटर लगता है वहाँ पे हैवी वाटर भी यूज कर सकते हैं हम। सेवन एच टू ओ होता है, तो यहाँ पे हो जाएगा M G S O four dot seven D two O. ठीक है, तो उसको कहते हैं हाइड्रेट्स, इसे कहते हैं ड्यूटेरेट्स। आया समझ में?
Yes sir.
तो ये लगभग लगभग आपका फिनिश हो गया, हैवी Water से लेके आ, पूरा आ, जो वो है क्या कहते हैं HYDROGEN.
Okay sir.
इसमें आता है HYDROGEN एज ए फ्यूल। तो फ्यूल में क्या होता है कि जो इसकी स्ट्रेंथ होती है, जो पावर होती है, वो पेट्रोल से भी थ्री टाइम ज़्यादा होती है। तो आने वाले टाइम में जब पेट्रोल कम होंगे तो HYDROGEN को भी हम एज ए फ्यूल यूज़ कर सकते हैं। दूसरी चीज़ क्या होती है, यूज़ होता है इसमें, ये होता है न्यूक्लियर रिएक्टर में, जो भी न्यूक्लियर रिएक्शन होते हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर होता है, उसमें जो प्रोसेस में न्यूट्रॉन जो मूव करते हैं वो बहुत स्पीड से मूव करते हैं, फास्ट मूव करते हैं। तो इसको स्लो करने के लिए, इसको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है, स्लो करने के लिए या कंट्रोल करने के लिए हम हैवी वाटर का यूज़ करते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर में। न्यूक्लियर रिएक्टर जो होते हैं जिससे इलेक्ट्रिसिटी बनती है, जैसे यूरेनियम हमने यूज़ किया, यूरेनियम क्या होता है?
Yes sir.
बम का काम करता है, लेकिन इससे इलेक्ट्रिसिटी भी मिलती है हमें। अगर एक छोटा सा टुकड़ा है तो इस, इससे इतनी एनर्जी प्रोड्यूस होती है कि तीन साल तक पूरे इंडिया में इलेक्ट्रिसिटी बन सकती है उसके लिए, ठीक है, यूरेनियम से। तो उसमें इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन जो होते हैं वो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन होते हैं, तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम क्या रखते हैं उसमें, हैवी वाटर रखते हैं, ताकि इसकी स्पीड क्या हो जाए, स्लो हो जाए। तो इसे कहते हैं न्यूक्लियस वाली रिएक्शन होती है, इसीलिए इसे कहते हैं न्यूक्लियर रिएक्शन। और इस जो उसको कहते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर इंस्ट्रूमेंट को, जो भी उसमें जिसमें प्रोसेस चल रही होती है उसे कहते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर। तो वहाँ पे हैवी वाटर का यूज़ क्या होता है कि जो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन होते हैं उसकी स्पीड को स्लो करने के लिए, इसे कहते हैं मॉडरेटर। मॉडरेटर यानी जो स्पीड है उसे स्लो करना, मॉडरेट करना, ठीक है। और कई जो रिएक्शंस होते हैं उसके मैकेनिज्म में भी ये काम आता है। मैकेनिज्म मतलब कैसे स्टेप बाय कैसे स्टडी करनी है। तो जो ट्रेजर कंपाउंड होते हैं, ट्रेसर्स कंपाउंड होते हैं, उसकी जो मैकेनिज्म होती है, मैकेनिज्म में भी हम इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। मैकेनिज्म को, मैकेनिज्म मतलब स्टेप बाय स्टेप स्टडी करना। और हैवी HYDROGEN को बनाने भी हम इसका यूज करते हैं। हैवी HYDROGEN मतलब डी टू, तो डी टू के फॉर्मेशन के लिए भी हम किसको यूज करते हैं, हैवी वाटर को। इसको इलेक्ट्रिसिटी में पास करेंगे तो डी टू भी मिलेगा, ओ टू भी मिलेगा इलेक्ट्रिसिटी के साथ, यानी इलेक्ट्रोलाइसिस से। तो ये इसके यूजेस हो गए। तो ये लगभग आपका फिनिश हो गया, ठीक है। तो HYDROGEN को हम एज ए फ्यूल भी यूज़ करते हैं क्योंकि इसकी इम्पोर्टेंस ज़्यादा है और इसका आ, जो आ, रेट है, स्पीड है, वो क्या है, बहुत ज़्यादा है। तो इसीलिए HYDROGEN को हम एज ए फ्यूल भी यूज़ करते हैं। बताओ अब इसके अलावा कोई क्वेश्चन है आपके पास? तो एक काम करो, आ, एक बार रिज्वाइन करो और मैं क्वेश्चन आंसर को आ, वो डाउनलोड कर देता हूँ इसमें पहले। तो एनसीईआरटी के जितने भी क्वेश्चन है जो आपको पढ़ाया मैंने, उससे लेट हम सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। अभी HYDROGEN वाले, ठीक।
Yes sir.
हाँ तो बस आ, पाँच मिनट लगेंगे मुझे, तो मैं आपको लिखूँगा ज्वाइन, तो आप ज्वाइन कर देना, ठीक है।
Okay sir.
Okay.